वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Exam Preparation पर which is the part of study for civil services. दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। आज की वीडियो में हम उत्तर प्रदेश की सभी परीक्षाओं के लिए तीन महत्वपूर्ण टॉपिक कवर करने वाले हैं। सबसे पहले हम देखेंगे उत्तर प्रदेश के प्रमुख उद्योग, इसके बाद हम पढ़ेंगे उत्तर प्रदेश की जनजातियों के बारे में, फिर हम देखेंगे उत्तर प्रदेश की महत्वपूर्ण नदी घाटी परियोजनाएं। तो ये हमारे आज के तीन टॉपिक हैं जिनको आज के वीडियो में हम कवर करेंगे। कॉपी पेन लेकर बैठ जाइए, जो भी चीज़ आपको याद ना हो उसको नोट कर लीजिए और रात में सोने से पहले एक बार ज़रूर रिवाइज़ कर लीजिए ताकि आज के दिन में ही आपको वो चीज़ें याद हो जाएँ। और एक बार आपको कल इस वीडियो को फिर से टू एक्स की स्पीड पर देखना है ताकि आपको सारी चीज़ें याद हो जाएँ। उसके बाद दस दिन बाद फिर से देखना है, फिर आप तैयार हैं एग्ज़ाम के लिए। चलिए शुरुआत करते हैं। तो उद्योगों की बात करेंगे, ठीक है। लास्ट वीडियो में हमने उत्तर प्रदेश के कुटीर उद्योग, लघु उद्योग देखे थे जो कि अलग-अलग जिलों से संबंधित थे। मतलब कि उत्तर प्रदेश के किस ज़िले में कौन सा उद्योग होता है या फिर कौन से काम के लिए कौन सा जिला प्रसिद्ध है, ये सारी चीज़ें देखी थी। इंपॉर्टेंट टॉपिक था, अगर आपने नहीं देखा है तो आप देख सकते हो। इस वीडियो में भी उसकी लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, या फिर चैनल पर जाकर न्यूली एडिट वीडियो के नाम से एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, उस पर जाकर देखिए तो आपको मिल जाएंगे टॉपिक। चलिए शुरुआत करते हैं। महुआडीह स्थान है वाराणसी में और यहाँ का उद्योग है डीजल लोकोमोटिव वर्क्स। ये यहाँ पर प्रचलित एक प्रसिद्ध उद्योग है यहाँ का और यहाँ से पूछा जाता है डीजल लोकोमोटिव वर्क्स के लिए कौन सा स्थान जो है प्रमुख है, कौन सा स्थान फेमस है उत्तर प्रदेश का। तो महुआडीह, आपको ऑप्शन में महुआडीह ही मिलेगा, ठीक है। वाराणसी तो कम चांसेस है मिलने के, महुआडीह लोको, लोकोमोटिव वर्क्स याद रखें। सिंगरौली कोयला खान, ये सिंगरौली सोनभद्र में है। उर्वरक कारखाने फूलपुर, प्रयागराज, गोंडा, गोरखपुर। उर्वरक कारखाने कहाँ कहाँ हैं? गोंडा में है, गोरखपुर में है और फूलपुर में है, प्रयागराज के। मॉडर्न बेकरीज कहाँ पर मिलेगी? तो मॉडर्न बेकरीज कानपुर शहर में मिलेगी। इंडियन टेलीफोन Industries कहाँ लगी हुई है यूपी में? रायबरेली और नैनी में लगी हुई है, नैनी जिले में और रायबरेली में इंडियन टेलीफोन Industries लगी है। इसके बाद नैनी में ही, प्रयागराज के नैनी में ही Bharat pumps and compressed limited लगा हुआ है और Hindustan aeronautics limited, Hindustan aeronautics limited ये कहाँ कहाँ पर है? तो उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में है, कानपुर में है और जगदीशपुर अमेठी में है। इसके बाद डीप फ्रिज मीट प्लांट कहाँ लगा हुआ है? टुंडवा, टुंडला में लगा हुआ है, फिरोजाबाद के टुंडला में। इसके बाद अगला उद्योग है ट्रांसफार्मर फैक्ट्री, ये झांसी में है। सीमेंट कारखाना चुर्क और डाला सोनभद्र में है।
अपट्रॉन कैपेसिटर लिमिटेड कहाँ है? ये उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में है। भारतीय चमड़ा रंगाई और जूता संस्थान ये कहाँ पर है? कानपुर में है। वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट में भी चमड़ा उद्योग यहाँ पर चुना गया है और कानपुर में चमड़ा उद्योग की कई सारी जो है चमड़ा उद्योग हैं और कई सारी फैक्ट्रियाँ हैं चमड़े की। इसके बाद तेल शोधक कारखाना मथुरा में है। हिंदुस्तान एल्यूमिनियम कॉरपोरेशन, इसके बारे में पूछा गया है कई बार प्रश्न, रेणुकूट सोनभद्र में है। ये सिंगरौली वाला प्रश्न एमपीपीएससी ने बहुत पूछा है। और नरोरा बुंदेल बुलंदशहर में परमाणु शक्ति केंद्र है, ये बहुत बार एग्जाम में, यूपी में ये एक ही परमाणु शक्ति केंद्र है नरोरा बुलंदशहर में। कृत्रिम अंग निर्माण लिमिटेड ये कहाँ पर है? कानपुर में है। तो ये उत्तर प्रदेश के कुछ प्रमुख उद्योग थे जो अलग अलग स्थानों से संबंधित है, इसको हमने देखा। इसके बाद उत्तर प्रदेश की जनजातियाँ देखते हैं। उत्तर प्रदेश में गौंड, धुरिया, नायक, ओझा, पथारी और राजगोंड जनजाति पाई जाती है, जो कि किन जनपदों में है? महाराजगंज में, सिद्धार्थनगर में, बस्ती, गोरखपुर, देवरिया, मऊ, आजमगढ़, जौनपुर, मिर्जापुर और सोनभद्र। अब यहाँ से आपको एक छोटा सा काम जरूर करना है। आपको क्या करना है, जिलों के नाम अलग लिख लेने हैं। जैसे आपको सिद्धार्थनगर लिख लेना है। अब सिद्धार्थनगर में कौन-कौन सी जनजातियाँ हैं, जैसे कि गौंड, धुरिया, नायक, ओझा, पथारी और राजगोंड जनजातियाँ सिद्धार्थनगर में है। सोनभद्र में कौन-कौन सी जनजातियाँ हैं, तो ये सारी सोनभद्र में है। फिर पहरिया भी है सोनभद्र में, बैगा भी है सोनभद्र में, अगरिया, पटारी, चेरो, भुइया, भुइया, भुइया और भुइया, ये सारी जनजातियाँ भी सोनभद्र में है। और पांखा और पनिका भी है सोनभद्र में। तो सोनभद्र मतलब ऐसा स्थान है जहाँ पर लगभग सभी जनजातियाँ पाई जा रही हैं। तो ये आपको जिलों के हिसाब से, या फिर अगर आपको ऐसे भी याद होता है तो ऐसे ही, या फिर जनपद के हिसाब से आप इसको अलग से लिख लें, नोट कर लें, तो चीज़ें थोड़ी सी आसान हो जाएंगी, रिवीजन के समय भी आपको काम आएगा। इसके बाद खरवर और खेरवार जनजाति किन किन जिलों में पाई जाती है, तो देवरिया जनपद में, बलिया जनपद में, गाजीपुर जनपद में, वाराणसी जनपद में और सोनभद्र जनपद में। सहरिया जनजाति ललितपुर में पाई जाती है, झांसी के पास पड़ता है। पहरिया जनजाति सोनभद्र में पाई जाती है, बैगा जनजाति भी सोनभद्र में पाई जाती है। अच्छा, अगर आप Online Exam Preparation को लगातार फॉलो कर रहे हैं तो कमेंट करके बताइए कि जो ललितपुर स्थान है यहाँ पर कौन सी परियोजना चलती है, कौन सी जल विद्युत परियोजना या फिर कौन सी बांध परियोजना यहाँ पर चलाई जाती है, इसको कमेंट करके ज़रूर बताएं। अभी कुछ ही दिन पहले हमने एक वीडियो देखा था, उसमें हमने इसके बारे में पढ़ा था। मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की संयुक्त परियोजना है, ये आपके लिए हिंट है। इसके बाद जनजातियाँ हैं, पांखा और पनिका ये सोनभद्र और मिर्जापुर में है। अगरिया जनजाति सोनभद्र में है, पटारी सोनभद्र में है, चेरू सोनभद्र और वाराणसी दोनों में पाई जाती है। भुइया और भुइया ये दोनों ही सोनभद्र में पाई जाती हैं। तो सोनभद्र में लगभग सभी जनजातियां हैं, बाकी कुछ और अलग से जनजातियां हैं जो कि उत्तर प्रदेश के अलग-अलग जनपदों में मिल रही हैं।
इसके बाद अगला टॉपिक है उत्तर प्रदेश की नदी घाटी परियोजना, इनके बारे में हम देखने वाले हैं। खारा नदी घाटी परियोजना जल विद्युत परियोजना ये असन नदी पर बनाई गई है और ये सहारनपुर में है। इसके बाद माता टीला ये बेतवा नदी पर बनाई गई है। अब आपको यहीं पर मिल गया है आपके प्रश्न का उत्तर। ललितपुर में माता टीला परियोजना ही है जो कि ललितपुर स्थान में है और बेतवा नदी पर है माता टीला परियोजना। इसके बाद निर्गर्जनी चितरौरा ऊपरी गंगा नहर गंगा मुजफ्फरनगर में गंगा नदी पर बनाई है। सलवा और भोला ये ऊपरी गंगा नहर गंगा नदी पर ही है कुल मिलाकर और मेरठ जिले में है। तो स्थान का नाम याद रखिए कि सलवा और भोला मेरठ में है और निर्गजनी और चितरौरा परियोजना जो है दोनों ही गंगा की है और ये मुजफ्फरनगर में है। ओबरा जल विद्युत परियोजना प्रश्न पूछा गया है किस नदी पर है? रिहंद नदी पर है, सोनभद्र जिले में है। इसके बाद राजघाट परियोजना बेतवा नदी पर है और ये ललितपुर में है। रिहंद परियोजना रिहंद नदी पर है, सोनभद्र में है। बेलका और बाबेल ये पूर्वी यमुना नहर पर है, यमुना नदी पर है और सहारनपुर में है। शीतला जल विद्युत परियोजना बेतवा नदी पर है और ये झांसी जिले में है। कहाँ पर है? झांसी स्थान पर है शीतला जल विद्युत परियोजना। तो यहाँ पर ललितपुर में दो है, अभी प्रश्न पूछा था, माता टीला और राजघाट दोनों ही। ये पहले भी हम पिछले वीडियो में भी हम जल विद्युत परियोजनाओं में इसको बांध पर जब हमने पढ़े थे उसमें हमने पढ़ा था। तो यहाँ पर हमने दो तीन टॉपिक कवर किए हैं। आई होप जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा है तो जल्दी से कमेंट करके बताएं वीडियो कैसा लगा है और आप उत्तर प्रदेश के किस ज़िले से बिलोंग करते हैं, ताकि हमको भी पता चले कि आप हमें कहाँ से देख रहे हैं। आज की वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। चैनल के साथ जुड़े रहें। हमारे पेड बैचेस से जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दी गई जानकारी को फॉलो कर सकते हैं। हमारी जितनी भी पीडीएफ है आपको सारी पेड बैचेस में ही मिलती है। प्रैक्टिस क्विज भी आप पेड बैच में लगा सकते हैं अपने एग्जाम के रिगार्डिंग, चाहे आप एमपीपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हो, यूपीपीएससी prelims की प्रिपरेशन कर रहे हो या फिर Ro Aro Reexam देने वाले हो, यूकेपीएससी, बीपीएससी या फिर इलाहाबाद हाई कोर्ट, सबके लिए प्रैक्टिस क्विज अवेलेबल है। टेस्ट सीरीज सारा कुछ अवेलेबल है और स्टडी मटेरियल सब कुछ आपको एक ही जगह पर मिल जाएगा। ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दी गई जानकारी को फॉलो कीजिए। कॉन्टैक्ट नंबर दिए गए हैं, कॉल करके जानकारी लीजिए। Thank you for watching this video. स्वस्थ रहे, मस्त रहे, मुस्कुराते रहे, पढ़ाई करते रहे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.